Hello guys, welcome back to our channel Success Study. आज हम इस वीडियो में चैप्टर 8 के जो बुक के इनसाइड के ब्लू बॉक्स के जो अनसॉल्व क्वेश्चन होते हैं आज हम उन्हें सॉल्व करेंगे। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है पेज नंबर 100 का। क्वेश्चन है, an object has move through a distance, can it have zero displacement. जैसा कि ऑलरेडी हमने बहुत ये टॉपिक डिस्कस कर लिया है कि क्या कोई ऑब्जेक्ट है उसका डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो सकता है। हमने आंसर पढ़ा हुआ है यस इट कैन। तो इसकी एग्जांपल हम कैसे दे सकते हैं? Answer yes, zero displacement is possible. Suppose a body in a circular path and start moving from A and return to back to same point after complete resolution, displacement is zero. मान लीजिए बॉडी ये ए पॉइंट पर है, यहाँ से यहाँ पे मूव करती है और बाद में फिर से यहाँ पे आ जाती है, तो इनिशियल पॉइंट भी यही है, फाइनल पॉइंट भी यही है, और डिस्प्लेसमेंट हमने पढ़ा है वो क्या आता है, final minus initial. Final point भी सेम है, इनिशियल पॉइंट भी सेम है, यानी टोटल डिस्टेंस क्या होगा, ज़ीरो होगा। तो इस कंडीशन में कुछ ना कुछ डिस्टेंस तो है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या है, ज़ीरो है। Next one, which of the following is true for the displacement. Displacement के लिए कौन सी बातें यहाँ पे ठीक है? It can not be zero, no it's false. अभी हमने एक पीछे एग्जांपल देखी है, ज़ीरो हो सकता है। It magnitude is greater than the distance travel by object. जो डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड होता है टोटल डिस्टेंस ट्रेवल से वो ज़्यादा हो सकता है। It's also wrong by the definition of displacement, क्योंकि हमें पता है डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। डिस्टेंस क्या होता है, जैसे ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, आप पूरा यहाँ से यहाँ तक जा रहे हो, लेकिन शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है ये, तो डिस्प्लेसमेंट तो ऑलवेज ही शॉर्टेस्ट होता है, तो वो डिस्टेंस से कभी भी ग्रेटर नहीं हो सकता। मीन्स ये जो सेकेंड ऑप्शन है ये भी क्या हो गई हमारे पास, फॉल्स हो गई। Third question, during an experiment a signal from spaceship reach at the ground station in a 5 minute. एक स्पेसशिप से एक ग्राउंड स्टेशन पे जो बना होता है ना एक्सपेरिमेंट के लिए, वहाँ पे सिग्नल 5 मिनट लगता है आने में। What were the distance of spaceship from the ground. वो स्पेसशिप जैसे आउटर, जैसे सैटेलाइट हम लॉन्च किया होता है, आउटर स्पेस में होता है, वहाँ से सिग्नल को ग्राउंड तक आने के लिए 5 मिनट का टाइम लग रहा है। तो आपको बताना है कि डिस्टेंस कितना है दोनों के बीच में, उस स्पेसशिप से ग्राउंड का डिस्टेंस कितना है। अगर उसकी, उसका जो स्पीड है three into ten raise to power eight metre per second है। हाँ जी, यहाँ पे स्पीड कितनी है, three into ten raise to power eight metre per second, और टाइम कितना लग रहा है, 5 मिनट। 5 मिनट को हमने कन्वर्ट कर लिया है सेकेंड में, तो ये कितना आ गया, 300 सेकेंड। आपको पता है कि सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए हमें सिक्स, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना होता है। तो डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस का फॉर्मूला है speed multiply by time. Speed यहाँ पे three multiply by eight, ten raise to power eight multiply by three hundred, ये अपने पास फॉर्मूला होता है डिस्टेंस का, speed multiply by time. Speed ये हो गई और टाइम 300 सेकेंड हो गया, दोनों को मल्टीप्लाई करके अपने पास क्या आ गया, टेन नाइन थ्री थ्री ज़ा नाइन और टेन रेज टू पावर टेन मीटर। ये आ गया हमारे पास distance between spaceship to the ground. और बुक वर्क हम ये वो बुक के क्वेश्चन थे, ब्लू बॉक्स के क्वेश्चन वन ज़ीरो वन में भी बुक नंबर है उसका। और भी न्यूमेरिकल के जो क्वेश्चन हैं मैं आपको साथ में बताती रहूँगी, बुक भी पढ़ें।